दोस्तों, सुबह की चाय के साथ अगर ये भुजिया मिल जाए तो आ हा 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 दिन सा बन जाता है। मतलब कह लीजिए कि पूरा दिन आपका अच्छे से गुजरने वाला है। इन आलू भुजिया की खास बात यह है कि आपको मार्केट से आसानी से मिल जाते हैं और डिमांड तो भाई पूछो ही मत, हर किसी को अपनी प्लेट में आलू भुजिया तो चाहिए। लेकिन दोस्तों, क्या कभी आपने सोचा है कि आखिरकार ये आप सबकी मनपसंद haldiram की आलू भुजिया को आप तक पहुंचाया कैसे जाता है, यानी कि इसे फैक्ट्री में कैसे बनाया जाता है? तो अगर आप भी जानना चाहते हैं कि फैक्ट्री में haldiram की आलू भुजिया कैसे बनती है तो आप बिल्कुल सही वीडियो देख रहे हैं। आज हम आपको इसे बनाने का पूरा प्रोसेस शुरू से लेकर अंत तक दिखाने वाले हैं। तो तैयार हो जाइए एक और फैक्ट्री के सफर पर निकलने के लिए, जहां का aloo bhujia making process देखकर आपके मुंह में पानी आना तो तय है। रख लो आप बगल में पैकेट खाने के लिए और क्या। दोस्तों, आलू भुजिया बनाने का काम शुरू होता है यहाँ एक बड़ी फैक्ट्री में, जहां पर कई सारे वर्कर्स मौजूद होते हैं जिनका लक्ष्य सिर्फ और सिर्फ एक ही होता है, आपके लिए स्वादिष्ट आलू भुजिया तैयार करना। तो अब हम आ चुके हैं फैक्ट्री के उस हिस्से में जहां पर आलू भुजिया को बनाने का काम शुरू हो रहा है। ये फैक्ट्री का वो हिस्सा है जहां पर रॉ मटेरियल को लाया जाता है और फिर उन्हें अच्छे से मिक्स करके इस पूरे प्रोसेस की शुरुआत करी जाती है। दोस्तों, आमतौर पर जिन फैक्ट्रियों में इस तरह के प्रोडक्ट्स को बनाया जाता है वो पूरी तरीके से लेटेस्ट टेक्नोलॉजी से लैस होते हैं। सबसे पहले तो एक बड़े से कंटेनर को लिया जाता है और उसके अंदर आलू भुजिया के रॉ मटेरियल को डाल दिया जाता है, जिसमें शुरुआत में बेसन और मैदे जैसे रॉ मटेरियल मौजूद होते हैं, जिसके बाद इसे मिक्सचर मशीन के पास ले जाया जाएगा। अब एक बड़ी सी मिक्सचर मशीन जिसके अंदर आलू भुजिया के रॉ मटेरियल को अच्छे से मिक्स किया जाएगा। मशीन के अंदर आलू भुजिया की रेसिपी के हिसाब से हर चीज को डाला जाएगा जो इसके लिए जरूरी है। मिक्सचर मशीन के अंदर पानी, हल्दी और कश्मीरी लाल मिर्च को डालने के बाद मशीन बंद कर दी जाती है और फिर से इसे अच्छे से घुमाया जाता है। थोड़े टाइम के लिए मशीन ऐसे ही घूमती रहती है और इसके अंदर मौजूद सारा का सारा मटेरियल पानी के साथ मिक्स हो जाता है। अच्छे से मिक्स होने के बाद पूरे मिक्सचर को अंदर पोटैटो फ्लेक्स को डाल दिया जाता है और फिर इसे बड़े ही अच्छे से मिक्स किया जाता है। जहां पर हम आपको बता दें कि पूरे प्रोसेस का एक SOP होता है, यानी कि स्टैंडर्ड ऑपरेशन प्रोसीजर, जहां पर हर एक स्टेप को एक एक करके फॉलो किया जाता है, मतलब अच्छे से किया जाता है, सीधी बात। फिर एक एंड स्टेप तक पहुंच जाता है ताकि जो फाइनल प्रोडक्ट हमें चाहिए वो अच्छे से निकले। अब यहाँ पर 3 से 4 मिनट तक पूरे मिक्सचर को अच्छे से मिक्स करने के बाद मशीन को बंद कर दिया जाता है और इसके बाद अंत में थोड़ा सा रॉ मटेरियल और डाला जाता है। इसी के साथ ही साथ इसके अंदर पाम ऑयल को भी डाला जाता है और फिर कुछ ही समय में देखते ही देखते ये पूरा का पूरा मिक्सचर कड़क होने लगता है और इस तरह से दिखाई देने लगता है। अब ये आलू भुजिया का मिक्सचर अपने असली रूप में आना शुरू हो चुका है और शायद इसके आगे के प्रोसेस को देखने के लिए आपके मन में तो बड़ा लड्डू फूट रहा होगा कि आ हा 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 अब तो मजा आएगा। चलिए तो बढ़ते हैं मजे लेने के लिए। देखिए आगे की प्रोसेस में जैसे ही मिक्सचर अच्छे से मिक्स हो जाता है तब इसे मिक्सचर मशीन से बाहर निकाल लिया जाता है। अब दोस्तों यहाँ से शुरू होता है आलू भुजिया बनाने का असली काम। देखिए तैयार हो चुके मिक्सचर को अब एक ऐसी मशीन के पास लेकर जाया जाएगा जो इस पूरे सूख चुके मिक्सचर को छोटे छोटे आलू भुजिया के पीसेस में बदल देंगे। और इस तरह की मशीन के अंदर पहले से ही आलू भुजिया के पीसेस के लिए इस साइज की डाई फिट की गई होती है जो बड़ी तेजी से अपना काम करती जाती है। अब ये मशीन काफ़ी विशाल होती है जिसके अंदर अलग अलग काम करने की क्षमता होती है। मतलब कि काटने के साथ साथ ये मशीन और भी कई तरह के कामों में इस्तेमाल करी जाती है। ऐसा हम इसलिए कह रहे हैं क्योंकि इन फैक्ट्रियों में इस तरह की मशीन ना सिर्फ आलू भुजिया को उनके पीसेस में काटती है बल्कि साथ ही साथ उन्हें तेल में फ्राई भी करती रहती है। और अंत में जब इस मशीन से ये बाहर निकलती है तब छोटे छोटे पीसेस में नजर आती है, ठीक वैसे ही जैसे आपके घरों में ये पैकेट मौजूद होती है। दोस्तों यहाँ तक नॉर्मल आलू भुजिया को बनाकर तैयार कर दिया जाता है, लेकिन मार्केट में आलू भुजिया की एक अलग ही वैरायटी मौजूद होती है। इसीलिए इनिशियल प्रोसेस कंप्लीट हो जाने के बाद इसी मशीन के अंदर अलग अलग वैरायटी के आलू भुजिया के मसाले डाले जाते हैं और उन्हें फिर अच्छे से मिक्स किया जाता है, जिसकी वजह से नॉर्मल दिख रही इन आलू भुजिया के अंदर अलग अलग वैरायटी के टेस्ट आने लगते हैं। दोस्तों सोचने वाली बात है, जहां एक समय पर यह सारा काम हाथों से किया जाता था, सोचो अब वो सारा का सारा काम मशीनों द्वारा किया जाता है। वाकई में जिस तरह से इंसानों ने टेक्नोलॉजी के फील्ड में तरक्की की है ना, उसकी वजह से कई सारे मुश्किल कामों को बड़ी ही आसान कर दिया गया है। दोस्तों जो आप इस आलू भुजिया के प्रोसेस को देख रहे हैं, जहां मैनुअली काम ना के बराबर था और ज़्यादा से ज़्यादा काम बड़ी बड़ी मशीनों की मदद से किया जा रहा होता है। चलिए वापस आते हैं हमारे आलू भुजिया की मेकिंग प्रोसेस की तरफ, जहां पर अलग अलग वैरायटी के हिसाब से आलू भुजिया अब बनकर तैयार हो चुकी है। अंत में आलू भुजिया को मशीन से बाहर निकालकर कन्वेयर बेल्ट की मदद से आगे की तरफ भेजा जाता है और इसी प्रोसेस के साथ साथ जिन आलू भुजिया का साइज काफ़ी छोटा होता है वो नीचे की तरफ गिर जाती है और सही साइज वाले आलू भुजिया आगे की तरफ पैकिंग के एरिया में चले जाते हैं। लेकिन पैकेजिंग होने से पहले एक और प्रोसेस बीच में आ जाती है, जहां पर इन आलू भुजिया की क्वालिटी टेस्टिंग करी जाती है। यानी कि ये देखा जाता है कि जो चीज़ बनकर आई है उसमें स्वाद बराबर है या फिर नहीं। अब जरा सोचिए, जिस आलू भुजिया को आप खा रहे हैं उसमें नमक की क्वांटिटी ज़्यादा हो जाए तो आपका तो पूरा का पूरा मूड खराब हो जाएगा, दिमाग का दही हो जाएगा, गालियां बकोगे आप अलग से, और फिर आप बनाने वाले पर अपना पूरा गुस्सा निकाल दोगे। तो इस चीज़ को ध्यान में रखते हुए क्वालिटी टेस्टिंग का प्रोसेस बड़ी बारीकी से किया जाता है और फिर जाकर इसे आगे की प्रोसेस तक भेजा जाता है। दोस्तों पैकेजिंग का काम करने से पहले इन आलू भुजिया को एक मशीन की मदद से वेट किया जाता है।
और एक हाईटेक मशीन जो लगभग 100 पैकेट पर मिनट के हिसाब से वजन करती है। वजन का काम जब पूरा हो जाता है तब इन्हें भेज दिया जाता है पैकेजिंग यूनिट की तरफ, जहां एक बड़ी सी मशीन ऑटोमेटिक तरीके से इन सभी आलू भुजिया को उनके पैकेट में एक एक करके पैक करती जाती है, जहां पर डिजायर क्वांटिटी के हिसाब से पैकेजिंग होती है और साथ ही इन पैकेट में नाइट्रोजन को भी भरा जाता है, जो इन पैकेट में मौजूद आलू भुजिया की क्वालिटी को ख़राब नहीं होने देता। अब ये तो शायद आपको भी मालूम होगा कि बाजार में मिलने वाले पैकेट के अंदर नाइट्रोजन गैस मौजूद होती है, जो खाने को ख़राब होने से बचाते हैं। सब कुछ हो जाने के बाद आलू भुजिया के पैकेट मशीन से बाहर आ जाते हैं और फिर इन्हें बड़े बड़े डिब्बों में पैक कर दिया जाता है और फिर एक बार मार्केट में भेजने से पहले इन्हें वेट मशीन में रखकर वजन किया जाता है और सही वजन होने के बाद इन्हें भेज दिया जाता है डिस्पैचिंग एरिया की तरफ, जहां से इन्हें बड़े बड़े ट्रकों में भरकर फैक्ट्री से मार्केट में भेज दिया जाता है, जहां से आप अपनी ये मनपसंद आलू भुजिया को खरीदकर इसका स्वाद लेते हैं। तो दोस्तों, जैसा कि आपको मालूम है कि मार्केट में आज के समय तरह तरह के आलू भुजिया की वैरायटी मौजूद है और इसके अलावा मार्केट में आज haldiram, बीकानेर जैसे बड़े बड़े ब्रांड आलू भुजिया जैसे ट्रेडिशनल नमकीन को आप तक पहुंचाते हैं, जिनमें से आपका कोई ना कोई फेवरेट ब्रांड तो ज़रूर होगा जिसके पैकेट आप दबा के घर लाते होंगे। इसके अलावा दोस्तों, आप ये तो ज़रूर जानते होंगे कि आलू भुजिया भारत की रेसिपी है, लेकिन क्या आप ये जानते हैं कि भारत में सबसे पहले आलू भुजिया नमकीन को कहाँ पे बनाया गया था? दोस्तों, साल 1877 में राजस्थान के बीकानेर में पहली बार आलू भुजिया को बनाया गया था। उस समय वहां पर महाराजा श्री डूंगर सिंह का राज हुआ करता था और फिर देखते ही देखते आने वाले समय में ये पॉपुलर आहार पूरे भारत में विख्यात होने लगा और फिर अलग अलग ब्रांड की कंपनियां उभरने लगी, जिन्होंने अपनी तरफ से आलू भुजिया को बनाना शुरू किया। लेकिन साल 1946 में पहली बार एक लोकल बिजनेसमैन गंगा भीषण अग्रवाल ने सबसे पहले आलू भुजिया को अपने लोकल किराने दुकान पर बेचना शुरू किया, जो उस समय बीकानेर में मौजूद हुआ करती थी। और आज के समय बीकानेर पूरे भारत में अपनी नमकीन को लेकर जाना जाता है। तो दोस्तों, फिलहाल आज की वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करते हैं कि आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। आपने देखा है कि कैसे बड़ी बड़ी फैक्ट्रियों में आपकी मनपसंद आलू भुजिया को बनाया जाता है, कैसे बड़े बड़े मशीनों का इस्तेमाल होता है और कैसे इन्हें आप तक पहुंचाया जाता है। इसके अलावा आपने जाना कि आलू भुजिया नमकीन की शुरुआत भारत में सबसे पहले किस शहर में हुई थी, कैसे ये मार्केट में आई और किसने बेचा। तो वीडियो अगर आपको पसंद आ गई हो तो इसे लाइक कर दीजिएगा और साथ ही साथ इसे अपने दोस्तों के साथ में शेयर कर दीजिएगा जिन्हें आलू भुजिया काफ़ी पसंद है। वैसे आलू भुजिया आप किस चीज़ के साथ सबसे ज़्यादा खाना पसंद करते हैं, ज़रा कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए। इसके अलावा अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो हमारे चैनल factfiction को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिएगा ताकि आने वाली वीडियोस के अपडेट्स आपको लगातार मिलते रहें। चलिए मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए ध्यान रखिए।